नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि यूएस एयरफोर्स के लिए सिक्स्थ जनरेशन का फाइटर जेट बन रहा है, तो ऐसे में दोस्तों अब संभावना जताई जा रही है कि इसके अंदर स्टार वार्स मूवी की तरह आर टू डी टू टाइप एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला को पायलट सिस्टम हो सकता है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जिस आर टू डी टू की हम बात कर रहे हैं, यह ये तो दोस्तों जिस आर टू डी टू की हम बात कर रहे हैं, ये एक को पायलट था उस मूवी के अंदर जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस था और अपने पायलट को गाइडेंस दे रहा था हर तरह की। और ऐसा ही अब दावा किया जा रहा है कि यूएस के सिक्स जनरेशन फाइटर जेट के अंदर आ सकता है। हालाँकि दोस्तों मूवी में ये स्पेस के अंदर जाता दिखाई दिया है और यूएस का six generation fighter jet space से बाहर नहीं जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर ही इसे वो टेक्नोलॉजी देने की कोशिश की जा रही है फ्यूचर वारफेयर के लिए। दोस्तों विल रोपर जो कि assistant secretary of air force specially acquisition technology और लॉजिस्टिक्स के लिए हैं, उन्होंने ये कंफर्म किया है कि यूएस एयरफोर्स अपने next generation air dominance programme यानी NGAD प्रोग्राम के ऊपर काम कर रही है और इसके अंदर एक on board AI assisted co pilot भी होगा। बाकी इस एयरक्राफ्ट की डिटेल अभी सीक्रेट रखी गई है। और दोस्तों ये आर टू डी टू कॉन्सेप्ट का सीधा सा मतलब ये होगा कि पायलट को एक सीधे दिशा निर्देश मिलेंगे, जैसे कि दोस्तों पायलट को स्टेल्थ के लिए मिलते हैं, और ऐसे ही दोस्तों जो क्रू पायलट होगा वो ऐसे ही परफॉर्म कर रहा होगा जैसे कि मेन पायलट कर रहा होगा। और दोस्तों इसी साल पहले ही यूएस एयरफोर्स ने इस फाइटर जेट का एक प्रोटोटाइप को उड़ाया था, जो कि दोस्तों कहा जा रहा है नेक्स्ट जनरेशन का फाइटर जेट होगा। और पेंटागन ने इसकी किसी भी डिटेल के ऊपर बात करने से या शेयर करने से मना कर दिया इस NGAD fighter jet programme के लिए, लेकिन कहा जा रहा है कि ये एयरफोर्स के विजन के हिसाब से बनाया जा रहा है। एक मॉडर्न फाइटर जेट होगा जिसके अंदर इम्प्रूव्ड स्टेल्थ कैपेबिलिटी और स्पीड होगी। और दोस्तों ये तो मान के चलिए कि 6th जनरेशन का जो भी फाइटर जेट होगा उसके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होगा ही होगा, लेकिन अब को पायलट के रूप में होगा तो ये और भी बड़ी बात होगी। और इसके अंदर एक ट्रस्टेड कंप्यूटर एल्गोरिथम भी होगा जो क्रिटिकल से क्रिटिकल टास्क को मिनटों में ही सोल्व कर देगा हवा के अंदर ही, और ह्यूमन पायलट का ध्यान जो है अदर मिशन के ऊपर रहेगा। दोस्तों जैसे जैसे एयरक्राफ्ट एडवांस होते जा रहे हैं, इनकी टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस भी बढ़ रही हैं। स्पेशली दोस्तों इसीलिए AI का इस्तेमाल किया जा रहा है। और इसके अंदर दोस्तों बहुत से प्रोसीजर, इंटरफेसेस, इंडिविजुअल सेंसर और वेपन सिस्टम को मैनेज करना पड़ता है पायलट के द्वारा। तो इन चीज़ों को AI से कंट्रोल करना बहुत ही सुविधाजनक रहेगा। और अभी तक पायलट को बहुत सी चीज़ों का ट्रैक खुद ही रखना पड़ता है, इंफ्रारेड सेंसर और थ्रेट वार्निंग सिस्टम का, रडार का। और इसके अलावा युद्ध के अंदर पायलट को एनिमी की air to air, surface to air capability, strength और वीकनेस का भी ध्यान रखना पड़ता है। और इसके अलावा अदर पायलट्स या एयरक्राफ्ट के साथ में डेटा शेयर करना भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है।
इससे भी ये को पायलट अंजाम दे देगा। और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि इंडिया का जो AMCA 5.5 जनरेशन का फाइटर जेट आएगा, उसके अंदर भी यही बात की जा रही है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होगा। और रीज़न ये भी है दोस्तों, अभी जितनी भी एक फ़्लाइट की डेमोन्स्ट्रेशन की जाती है जिसके अंदर दोस्तों दो फाइटर जेट के बीच में युद्ध होता है, ये एक्चुअल में दोस्तों कंप्यूटर पे ही होता है, लेकिन होता एक्चुअल युद्ध की तरह ही है, सारे पैरामीटर वैसे ही यूज़ किए जाते हैं। तो इसमें देखा गया है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेस पायलट होता है या फिर सिस्टम होता है वो नॉर्मल इंडिविजुअल को हरा देता है। तो इसीलिए फ्यूचर में आप देखेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही इस्तेमाल होगा और वही यूएस का ये प्रोग्राम कर रहा है। धन्यवाद, जय हिंद।